दोस्तो स्वागत हैं आपका हमारे इस वीडियो में दोस्तो अगर आपका दिमाग सही डंग से काम नहीं कर रहा है चीजे कहीं रख कर भूल जाते हैं या फिर आपका कोई महत्वपून काम है और उसे आप भूल जाते हैं तो आपका दिमाग कमजोर है अक्सर बच्चों में भी ये समस्या देखी जाती है उनकी यादास्त कमजोर होने की वज़े से वे पढ़ाई में आगे नहीं बढ़ पाते हैं इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आई हैं एक बहतरी नुस्खा जो तीन दिन में आपको रिजल्ट देना शुरू कर देगा इस प्रियोक के लिए प्रियोक्त सामान आपके गर्मे ही मिल जाएंगे तो चलिए जान लेते हैं सामगरी, एक गलास दूद, एक चमच नायरियल तेल और एक चमच शहद, पाच ग्राम देशी मिश्री रात को सोते समय एक गलास दूद गर्म करें लेकिन इसमें आपको चीनी नहीं डालनी है इसको गर्म होने के बाद उतार लें इसमें अब एक चमच नायरियल तेल मिला दें इसमें आप शहद भी गोल लें अगर शहद इस्तिमाल नहीं करना चाहते हैं तो इसमें देशी मिश्री डालें अथार्ट जो की गाठ में आती है उसका इस्तिमाल करना है मूटी दानेदार चीनी का इस्तिमाल नहीं करना है आपको इसका पैस्ट मिश्रन बना के रात को सोते समय पीना है बच्चों को आप नारेल का तेल आधी मातरा में दे इसके सेवन के बाद हो सकता है कि आपको दस्त की समस्या हो सवेरे क्योंकि नारेल तेल किसी को हजम नहीं होता है इसलिए जिन लोगों को ये हजम नहीं होता है वो एक बार इसकी मात्रा बिल्कुल थोड़ी कम कर दें और दीरे दीरे इसकी मात्रा को बढ़ाएं अगर फिर भी आप नारेल का तेल इस्तिमाल नहीं करना चाते हैं तो वो कच्चा नारेल लेकर इसमें पानी के साथ जो मलाई होती है उसको निकाल कर अच्छे से मेश करके इस्तेमाल कर सकते हैं दूद जैसा बन जाए तो उसका सेवन भी वो कर सकते हैं दोस्तों यह यादा स्टेमिना सकती बढ़ाने के लिए सबसे बहतर उपाय है और सस्ता और बढ़िया प्रयोग है जानकारी पसंद आई हो तो चैनल आप जरू सब्सक्राइब कीजिएगा धन्यवाद